हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने अर्धवार्षिकांक स्टार्ट किया है Current affairs का, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए आज हम लोग देखेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव। यह जो सेट होगा वो पूरी तरह से एक्सप्लेनेशन के साथ, मतलब पूरा इसमें विश्लेषण करवाया जाएगा और साथ ही साथ में स्टैटिक जीके को भी कवर करवाया जाएगा। इससे पहले के जो चार सेट है अगर आप नहीं देखें तो जाकर देख सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने राज्य में विधान परिषद की गठन को मंजूरी दे दी है? तो यह किसने दिया है? पश्चिम बंगाल ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पश्चिम बंगाल। आप लोगों ने पढ़ रखा होगा पॉलिटी में कि किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान जो है वो अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में दिया गया है और विधान परिषद जो होता है वो राज्य विधानमंडल का उच्च सदन होता है। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किसके द्वारा ऑक्सीजन संकट से निपटने के लिए ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सिस्टम शुरू किया गया है? तो यह किसके द्वारा किया गया है? यह किया गया भारतीय नौसेना के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भारतीय नौसेना के द्वारा। वहीं याद रखिएगा, भारतीय नौसेना के द्वारा एक ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकंड भी चलाया गया है, जो कि ऑक्सीजन से भरे कंटेनर एंड मेडिकल सप्लाई को विदेशों से भारत में तीव्र गति से शिपमेंट कराने के लिए है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय वायुसेना की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर बनी है? तो कौन बनी है? उनका नाम है आश्रिता बी ओलेटी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। वहीं अगर हम लोग वायुसेना अध्यक्ष की बात करते हैं तो अभी छब्बीसवें वायुसेना अध्यक्ष हैं जिनका नाम है आर के एस भदौरिया। नेक्स्ट है हमारा कि अप्रैल 2021 में ब्रिक्स देशों के वित्त मंत्रियों तथा केंद्रीय बैंकों के गवर्नरों के सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने किया है? तो किस देश ने अध्यक्षता किया है? भारत ने। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, भारत। वहीं अगर हम लोग ब्रिक्स की बात करते हैं तो ब्रिक्स जो है वो दुनिया की पांच अग्रणी उभरती जो अर्थव्यवस्थाएं हैं, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के समूह के लिए एक संक्षिप्त शब्द है। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में भारत ने किस देश को गश्ती जहाज पीएस जोरास्टर सौंपी है? किसको सौंपा है ये? यह सौंपा है सेशल्स को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Seychelles. Seychelles गणराज्य की अगर बात करते हैं तो यह हिंद महासागर में स्थित 115 द्वीपों वाला एक द्वीप समूह राष्ट्र है। नेक्स्ट है हमारा कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर किस संस्था ने वोमेन बिल नामक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो बोम पहले तो ये याद रखिए कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो 8 मार्च को मनाया जाता है। वोमेन बिल नामक जो वेब पोर्टल है उसको लॉन्च किया है गूगल ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, गूगल ने। और यह पोर्टल जो है वो भारत में एक मिलियन ग्रामीण महिलाओं को अपना समर्थन प्रदान करेगा ताकि वो अपनी गति बढ़ाने वाले जो कार्यक्रम है या फिर व्यावसायिक ट्यूटोरियल है या मेंटरशिप है, ये सब की मदद से वो उद्यमी बन सकती हैं। इस वेब पोर्टल को अंग्रेजी और हिंदी भाषाओं में एक्सेस किया जा सकता है। यह गांव में इच्छुक महिलाओं को अपनी रुचि या सौंदर्य सेवाएं जैसे कि टेलरिंग हो गया, होम ट्यूशन हो गया, फूड प्रोसेसिंग हो गया, ये सब व्यवसाय को बदलने के लिए मार्गदर्शन प्रदान करेगा। वहीं गूगल के सीईओ की बात करते हैं तो उनका नाम है सुंदर पिचाई और गूगल की स्थापना हुई है 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को। नेक्स्ट है हमारा कि 2 फरवरी 2021 को विश्व आर्द्र भूमि दिवस। याद रखिएगा 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है और जो 2021 का जो थीम था वो था वेटलैंड एंड वाटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा कि advantage India the story of Indian tennis पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह पुस्तक जो है वो अनिधा दत्ता के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Anidha Dutta. Next है हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि बिहार का पहला जो पक्षी महोत्सव है कल्लब, जिसे किस जिले में आयोजित किया गया? तो इसे जमुई जिले के नागानकटी पक्षी अभ्यारण्य में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी जमुई जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में किस देश ने भारत से ब्रह्मोस मिसाइल सहित अन्य रक्षा उपकरणों की खरीद हेतु समझौता किया है? तो यह किसने किया है? फिलीपींस ने किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Philippines. Philippines की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित एक देश है। इसका आधिकारिक नाम जो है वो फिलीपींस गणतंत्र है और इसकी राजधानी जो है वो मनीला है। नेक्स्ट है हमारा कि किस देश के राष्ट्रपति को अफ्रीका का सर्वोच्च पुरस्कार सर्वोच्च पुरस्कार इब्राहिम प्राइज से सम्मानित किया गया है? तो यह नाइजर के राष्ट्रपति को किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Niger. Niger की राजधानी है नियामी और यहाँ के राष्ट्रपति जिनको कि यह सर्वोच्च पुरस्कार दिया गया है उनका नाम है मोहम्मद बजूम। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में चीन ने किस नदी पर दुनिया के सबसे बड़े बांध परियोजना के निर्माण को मंजूरी दे दी है? तो यह जो है वो यारलुंग जोम्बे है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Yarlung Zangbo नदी। यह जो है वो भारत में ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है। याद रखिएगा यह जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा बांध है, मतलब हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है, जो कि आपने एक नाम पढ़ा होगा थ्री जॉर्ज डैम। ये चाइना का सबसे बड़ा डैम है। ये थ्री जॉर्ज डैम से भी तीन गुना से अधिक प्रभावशाली बन रहा है और ये लगभग जो है वो 60 गीगावाट विद्युत का उत्पादन करेगा। नेक्स्ट है हमारा कि भारत में सोलर रूफटॉप के लिए किस संस्था ने 100 मिलियन डॉलर के क्रेडिट गारंटी कार्ड की योजना बनाई है? तो यह किसने बनाया है? विश्व बैंक ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए विश्व बैंक। विश्व बैंक की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह एक ऐसी संस्था है जिसका मुख्य उद्देश्य जो है वो सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना। इसका मुख्यालय जो है वो वाशिंगटन डीसी में है और इसकी स्थापना जो है वो 1945 में हुई है।
नेक्स्ट है हमारा ये हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा जारी ईज ऑफ लिविंग सूचकांक में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है बेंगलुरु को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी बेंगलुरु। यह जो ये ध्यान रखिएगा यह बड़े शहरों में है, मतलब 10 लाख से अधिक आबादी वालों में। द्वितीय स्थान पर अगर हम लोग बात करते हैं तो द्वितीय स्थान पर है पुणे और तृतीय स्थान पर है अहमदाबाद। वहीं अगर हम लोग कम जनसंख्या वाले यानी कि छोटे शहर वालों की अगर हम लोग बात करते हैं तो प्रथम स्थान पर है शिमला, द्वितीय स्थान पर है भुवनेश्वर और तृतीय स्थान पर है सिलवासा। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में सिपरी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2016-20 के दौरान दुनिया का सबसे बड़ा जो हथियार निर्यातक देश है वो कौन रहा है? तो सबसे बड़ा जो हथियार निर्यातक देश है वह रहा है यूएसए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यूएसए। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं सिपरी की, तो सिपरी का फुल फॉर्म होता है Stockholm International Peace Research Institute. यह एक स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है जिसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ छियासठ में हुई है और इसका मुख्यालय जो है वो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में है। वहीं सिपरी के रिपोर्ट से एक चीज़ और याद रखिएगा, सिपरी के रिपोर्ट में यह कहा गया है कि भारत जो है वो 2011-15 और 2016-20 के बीच में हथियारों के आयात में 33% की कमी आई है। नेक्स्ट है हमारा ये हाल ही में किस राज्य में केला महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो केला महोत्सव का आयोजन जो है वो उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। वहीं याद रखिएगा आपसे पूछा जा सकता है गुड़ महोत्सव, गुड़ महोत्सव का आयोजन लखनऊ में किया गया है। काला नाम, काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन जो है वो सिद्धार्थनगर उत्तर प्रदेश में किया गया है और स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन जो है वो झांसी में किया गया है। नेक्स्ट है हमारा ये हाल ही में मार्क रूटे लगातार चौथी बार किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? तो यह जो है वो नीदरलैंड के हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Netherland. Netherland की कैपिटल है एम्स्टर्डम और यहाँ की करेंसी है गिल्डर। नेक्स्ट है हमारा कि मार्च 2021 में किस देश द्वारा बहुराष्ट्रीय वायुसेना युद्ध अभ्यास डेजर्ट फ्लैग 6 का आयोजन किया गया है? तो डेजर्ट फ्लैग 6 का जो आयोजन है वो यूएई के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C UAE. UAE की मेजबानी में यह जो युद्धाभ्यास है डेजर्ट फ्लैग 6 का आयोजन जो है वो अल दाफरा एयरबेस पर किया गया है। यह जो है वो यूएई की मेजबानी में आयोजित एक वार्षिक बहुराष्ट्रीय बड़ा युद्धाभ्यास है। एक चीज़ याद रखिएगा, इसमें भारतीय वायुसेना जो है वो पहली बार भाग ले रही है। इसके अलावा इसमें यूएसए, फ्रांस, सऊदी अरब, दक्षिण कोरिया और बहरीन की वायुसेना भी भाग ले रही है। भारतीय वायुसेना की अगर हम लोग बात करते हैं तो भारतीय वायुसेना की तरफ से 6 सुखोई थर्टी एम के आई, दो सी सेवनटीन और एक I L seventy eight tanker विमान के साथ जो है वो भारत इस युद्ध अभ्यास में भाग लिया था।
नेक्स्ट है हमारा कि पूर्वोत्तर भारत के पहले कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना जो है वो किस राज्य में की जा रही है? तो पूर्वोत्तर भारत के पहले कौशल विश्वविद्यालय की जो स्थापना है वो असम में की जा रही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए असम। और यह जो है वो बारह विषयों में दस हज़ार से अधिक छात्रों को प्रशिक्षण प्रदान करेगा और विश्वविद्यालय जो है वो 2026 तक पूरा होने का उम्मीद किया गया है। और इसमें जर्मनी, ताइवान, दक्षिण कोरिया, इजराइल, जापान और इंग्लैंड जैसे देशों के साथ समझौता होगा। नेक्स्ट है हमारा कि लेबी इंस्टीट्यूट द्वारा जारी कोविड 19 रिस्पांस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें भारत को स्थान प्राप्त हुआ है 86। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी 86। वहीं एक चीज और याद रखिएगा कि जो हाँ लेबी इंस्टीट्यूट द्वारा कोविड 19 रिस्पांस इंडेक्स पूछ रहा है, तो इसमें जो भारत का स्थान है उसमें भारत का स्थान कौन है? 20 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन हाल ही में देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी है? तो सबसे कम उम्र की महिला पायलट कौन बनी है? आयशा अजीज बनी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D Ayesha Aziz. और यह जो है वो 25 वर्ष की आयु में ही मात्र बने हैं और यह जो है वो जम्मू कश्मीर की रहने वाली हैं। नेक्स्ट हमारा ये हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा भूमि से जुड़े विवादों को कम करने के लिए एक 16 अंकीय यूनिकोड जारी किया गया है? तो 16 अंकीय यूनिकोड जो है वो उत्तर प्रदेश के द्वारा जारी किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश। यहाँ से एक चीज़ और याद रखिएगा, यह जो भूमि का यूनिकोड है वो 16 डिजिट का होगा। पहले छः अंक जो है वो भूमि की संख्या पर आधारित होंगे, उसके अगले चार अंक जो हैं वो भूमि की विशिष्ट पहचान का निर्धारण करेंगे और फिर 11 से 14 अंक तक के अंक जो होंगे वो भूमि के विभाजन की संख्या होगी और अंतिम के जो दो अंक होंगे वो श्रेणी के संबंध में विवरण होगा, जिसके माध्यम से यह पता चलेगा कि वह भूमि जो है वो कृषि योग्य है, आवासीय भूमि है या फिर वाणिज्य भूमि है। नेक्स्ट है हमारा कि विदेशी निवेश को आकर्षित करने के उद्देश्य से हाल ही में किस देश के द्वारा नई नागरिकता नीति जो है वो लागू की गई है? तो नई नागरिकता नीति जो है वो यूएई के द्वारा लागू की गई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात के जो प्रधानमंत्री, आप उनको शासक बोल सकते हैं, जिनका नाम है शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम नाम है उनका। उन्होंने यह बताया है कि नागरिकता कानूनों में यह परिवर्तन जो है वो विशेष कौशल वाले प्रतिभाओं को आकर्षित करने एवं देश में बनाए रखने के लिए किया गया है। इस जो नया संशोधन कानून है इसके अनुसार निवेशकों, विशेष प्रतिभाओं एवं पेशेवरों, वैज्ञानिक, डॉक्टर, इंजीनियर, कलाकार, लेखक और उनके परिवारों को एक निश्चित प्रक्रिया के अनुसार यूएई की नागरिकता प्रदान की जाएगी।
साथ ही साथ एक चीज़ और याद रखिएगा, यूएई सरकार जो है वो नवंबर 2020 में अपने गोल्डन वीज़ा सिस्टम को भी बढ़ा दिया है, जो कि कुछ पेशेवर तथा विशेष डिग्री धारकों को 10 वर्षों तक खाड़ी देश में रहने की अनुमति प्रदान करता है। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 100 सालों में दुनिया के सबसे बड़े दानवीर कौन बन गए हैं? तो दुनिया के जो सबसे बड़े दानवीर बन गए हैं उनका नाम है जमशेद जी टाटा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Jamshedji Tata. यह जो रिपोर्ट है वो हुरून रिपोर्ट और एडलगिव फाउंडेशन के द्वारा तैयार किया जाता है, जिसमें विश्व के 50 दानवीरों की सूची जारी की जाती है, जिसमें सबसे पहला स्थान जो है वो जमशेदजी टाटा को है। इन्होंने 102 अरब डॉलर रुपए जो है वो दान किए हैं। नेक्स्ट है हमारा कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा वर्ष 2020 का Hindi word of the year पुरस्कार किसे घोषित किया गया है? तो Hindi Hindi word of the year घोषित किया गया है किसको? आत्मनिर्भरता को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आत्मनिर्भरता। वहीं अगर आपसे पूछ ले कि कैम्ब्रिज डिक्शनरी जो है वो वर्ड ऑफ द ईयर किसको घोषित किया है, तो वो है क्वारंटीन। वहीं अगर पूछ ले आपसे कि कॉलिंस डिक्शनरी किसको किया है, तो कॉलिंस डिक्शनरी किया है लॉकडाउन को। और एक और होता है dictionary dot com, dictionary dot com अगर पूछ दे आपसे तब आपका आंसर हो जाएगा पेंडेमिक। तो ये तीनों चारों याद रखिएगा। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का हिंदी वर्ड है आत्मनिर्भरता, वहीं कैम्ब्रिज डिक्शनरी का वर्ड है क्वारंटीन, कॉलिंस डिक्शनरी का वर्ड है लॉकडाउन और डिक्शनरी डॉट कॉम का वर्ड है पेंडेमिक। नेक्स्ट है हमारा कि Syed Mushtaq Ali T twenty trophy 2020-21 का खिताब जो है वो किस टीम के द्वारा जीता गया है? तो यह तमिलनाडु के द्वारा जीता गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Tamil Nadu. Tamil Nadu जो है वो बड़ोदरा को 7 विकेट से पराजित कर कर यह खिताब अपने नाम किया है। तमिलनाडु की जो टीम है वो दूसरी बार इस प्रतियोगिता का खिताब जीती है। इससे पहले तमिलनाडु दो हज़ार तमिलनाडु जो है वो दो हज़ार छः सात में पहली बार इस प्रतियोगिता का खिताब जो है वो दिनेश कार्तिक के ही कप्तानी में जीता था। नेक्स्ट है हमारा कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 में महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो ये जीती हैं नाओमी ओसाका, जो कि जापान की प्लेयर हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Naomi Osaka. और यह जो है वो जेनिफर ब्रेडरी जो कि यूएस की हैं उनको हराकर यह खिताब अपने नाम की हैं। वहीं अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि पुरुष एकल के विजेता कौन है, तो पुरुष एकल के विजेता हैं नोवाक जोकोविक, जो कि सर्बिया के हैं। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ष 2021 में दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन जो है वो कहाँ किया जाएगा? तो दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन जो है वो कर्नाटक में किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक। यही आप लोगों को याद होना चाहिए, जो पहला खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम था वो भुवनेश्वर उड़ीसा में हुआ था। और यह जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स होता है इसमें अंडर 25 आयु वर्ग में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ मिलकर anti torpedo defence system SAD पर कार्य करने का निर्णय लिया है? तो यह जो है वो भारत और इजराइल मिलकर तैयार कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, इजराइल। देखिए जो ये एंटी टॉर्पेडो डिफेंस सिस्टम जो होता है यह मेनली लड़ाकू पनडुब्बियों के लिए हमला करने से बढ़ोतरी मतलब उसमें बचाने और किसी भी हमले से निपटने में मदद करने के लिए इसको तैयार किया जाता है। नेक्स्ट हमारा कि फरवरी 2021 में मुंबई तट पर भारतीय नौसेना में तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी को शामिल किया गया है। तो यह कौन है? आईएनएस करंज है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, INS Karanj. INS Karanj की अगर बात करते हैं तो इसको प्रोजेक्ट 75 के तहत विकसित की जाने वाली जो छह स्कॉर्पियन पनडुब्बियां हैं उसकी श्रृंखला में यह तीसरा पनडुब्बी है। इससे पहले कलबरी और खंदेरी ये दोनों स्कॉर्पियन श्रेणी की स्वदेश निर्मित पनडुब्बी है। करंज को 1969 में और जो खंदेरी है उसको 2003 से ये जो है वो भारतीय नौसेना में कार्यरत है। नेक्स्ट है हमारा कि किस प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक ने भारतीय सेना के उपयोग हेतु सोलर हीटेड टेंट का आविष्कार किया है? तो यह किया है सोनम वांगचुक ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Sonam Wangchuk. Sonam Wangchuk जो है वो रेमन मैग्सेसे अवार्ड से भी सम्मानित है। और यह देखिए जो हीटिंग टेंट है ये इसलिए बनाया गया है कि जो हमारे सेना है वो लद्दाख, सियाचिन ऐसे जगहों पर जहां बहुत ज़्यादा सर्दी होती है वहां पे तैनात रहते हैं, तो उनको देखते हुए ये सोलर हीटेड मिलिट्री टेंट जो है वो बनाया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि पराबैंगनी किरणें से मेट्रो कोच को सैनिटाइज करने वाला भारत की पहली मेट्रो सेवा कौन बनी है? तो वो है लखनऊ मेट्रो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Lucknow metro. Next है हमारा कि फरवरी 2021 में माइकल सोमारे का निधन हो गया, वो किस देश के पहले प्रधानमंत्री थे? तो यह थे पपुआ न्यू गिनी के। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Papua New Guinea. Papua New Guinea की राजधानी है पोर्ट मोरस्बी और यहाँ के अभी तत्कालीन जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है मिचेल सोमारे। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की मानवाधिकार परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन है? तो उनका नाम है अजय मल्होत्रा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Ajay Malhotra. वहीं मानवाधिकार परिषद की बात करते हैं तो मानवाधिकार परिषद की स्थापना जो है वो 15 मार्च 2006 को हुई है। इसका मुख्यालय जो है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और मानवाधिकार परिषद के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है नजहत शमीम। नेक्स्ट है हमारा सतासी वर्षों के बाद पहली बार फरवरी 2021 में आयोजित होने वाले किस क्रिकेट टूर्नामेंट को बीसीसीआई ने रद्द कर दिया है? तो यह जो है वो रणजी ट्रॉफी को रद्द कर दिया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Ranji trophy. Ranji trophy इससे पहले 2019-20 में हुआ था, जो कि सौराष्ट्र जीता था बंगाल को हराकर।
नेक्स्ट है हमारा कि किस संस्था के द्वारा 8 से 12 फरवरी 2021 के बीच वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2021 मनाया जा रहा है? तो यह जो है वो आरबीआई के द्वारा मनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, RBI. RBI जो है वो वर्ष 2016 से हर साल एक विशेष विषय पर वित्तीय शिक्षा संदेशों को लागू लोगों तक पहुंचाने के लिए वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन करता है। वहीं जो 2021 का जो थीम था वो था credit discipline and credit from formal institution. Next question है हमारा कि हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना जो है वो कर्नाटक में किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक में। एक्चुअली देखिए जो कर्नाटक राज्य का बागवानी विभाग है वो ये फूल प्रसंस्करण केंद्र वो है कि जो मतलब फूल की खेती करते हैं, फूल तोड़ते हैं और फूल फिर उसको बाजार में ले जाकर बेचते हैं। तो अगर फूल नहीं बिकेगा तो उसको दूसरे उत्पाद में, जैसे उसका परफ्यूम बना देना, ये सारे उत्पादों में परिवर्तित कर देना ही फूल प्रसंस्करण केंद्र स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट है हमारा कि फरवरी 2021 में किस भारतीय राजनेता ने global energy and environmental leadership award से सम्मानित किया गया है? तो यह नरेंद्र मोदी को किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Narendra Modi. Next है हमारा कि हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो वह जापान के पूर्व प्रधानमंत्री थे जिनका नाम था शिंजो आबे। वहीं याद रखिएगा टोटल पद्म पुरस्कार की बात करते हैं तो टोटल 119 लोगों को मिला है, जिसमें 7 लोगों को पद्म विभूषण, 10 लोगों को पद्म भूषण और 102 लोगों को पद्म श्री से नवाजा गया है। नेक्स्ट है हमारा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की अगुवाई में कोवैक्स योजना के तहत मुफ्त कोविड टीके को प्राप्त करने वाला पहला देश कौन है? तो वो पहला देश है घाना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Ghana. Next हमारा कि फरवरी 2021 में भारत का पहला जेंडर पार्क एवं म्यूजियम जो है वो किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो यह जो है वो केरल में स्थापित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, केरल। वहीं केरल से याद रखिएगा केरल हाईकोर्ट जो है वो ट्रांसजेंडर को एनसीसी में प्रवेश की मंजूरी दे दी है और केरल सरकार जो है वो बड़े होटलों को उद्योग को दर्जा देने की घोषणा भी किया है। नेक्स्ट है हमारा कि आर्द्र भूमि के संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए भारत का पहला केंद्र जो है वो किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो यह चेन्नई में किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चेन्नई में। नेक्स्ट है हमारा कि वन स्कूल वन आईएएस योजना जो है वो किस राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है? तो वन स्कूल वन आईएएस योजना जो है वो किसके द्वारा की गई है? यह किया गया है केरल सरकार के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, केरल सरकार के द्वारा। यह वन स्कूल वन आईएएस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि जो रिटायर्ड आईएएस आईपीएस हैं उनके द्वारा एक संस्था चलाया जाएगा जिसमें आर्थिक रूप से पिछड़े छात्रों को निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा। वहीं केरल की अगर बात करते हैं तो केरल से दो चीज़ और याद रखिएगा। एक है नॉलेज इकोनॉमिक मिशन जो कि शिक्षित युवाओं के लिए रोजगार के अवसर को बढ़ाने के लिए किया गया है, और एक है स्मार्ट किचन योजना।
नेक्स्ट है हमारा कि जापान द्वारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर विकसित किया गया है, जिसका नाम क्या है? तो उसका नाम क्या है? उसका आ, नाम है फुगाकू। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Fugaku. Fugaku का नाम जो है वो माउंट फीजी के माउंट फूजी के एक वैकल्पिक नाम पर रखा गया है। और इसको जो है वो <coughs> सॉरी एक रिकेन और एक है फुजेतसु, ये दो वैज्ञानिक अनुसंधान संस्थान है जापान के, इन्हीं दोनों के द्वारा यह फुगाकू जो है वो तैयार किया गया है। नेक्स्ट है हमारा ये हाल ही में प्रकाशित पुस्तक अनदर डजन स्टोरीज किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह जो है वो सत्यजीत रे के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Satyajit Ray. Next है हमारा कि किस देश ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित पहल की शुरुआत की है? तो हरित पहल की शुरुआत जो है वो सऊदी अरब के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सऊदी अरब के द्वारा। देखिए यह जो सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव है इसको दो चीज़ में बांटा गया है। यह मतलब हरित पहल को दो कैटेगरीज में बांटा गया है। एक का नाम दिया गया है सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव और दूसरे का नाम दिया गया है मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव। तो अगर सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव की बात करते हैं तो उसका उद्देश्य जो है वो वनस्पति आवरण को बढ़ाना, कार्बन उत्सर्जन को कम करना और पूरे सऊदी में लगभग 10 लाख वृक्ष लगाने का उद्देश्य उसमें रखा गया है। वहीं अगर हम लोग मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव की बात करते हैं तो इसका उद्देश्य जो है वो समुद्री और तटीय पर्यावरण को संरक्षित करना और प्राकृतिक भंडार को संरक्षित भूमि के अनुपात में वृद्धि करना। नेक्स्ट है हमारा कि किस अंतरिक्ष एजेंसी ने दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली अंतरिक्ष विमान दूरबीन जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप जो है वो विकसित किया है? तो यह नासा ने किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, NASA. NASA का फुल फॉर्म होता है the National Aeronautics and Space Administration, जिसकी स्थापना जो है वो 1958 में और हेडक्वार्टर जो है वो वाशिंगटन डीसी में है। नेक्स्ट है हमारा कि मित्रा स्कीम की शुरुआत जो है वो किस क्षेत्र के लिए की गई है? तो मित्रा स्कीम की शुरुआत जो है वो टेक्सटाइल के लिए किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, टेक्सटाइल। देखिए जो मित्रा है मतलब एम I T R A, इसका फुल फॉर्म है मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क्स। ये जो है वो भारत के कपड़ा उद्योग को विश्व में प्रतिस्पर्धा बनाने के लिए सरकार के द्वारा 2021-22 का जो बजट था उसी में मेगा निवेश टेक्सटाइल पार्क यानी कि मित्रा योजना की घोषणा की गई थी। और इसमें यह कहा गया है कि आने वाले तीन वर्षों में कम से कम सात मेगा निवेश टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कि किस कंपनी का आईपीओ यानी इनिशियल पब्लिक ऑफर जारी किया जाएगा? तो यह एक बीमा कंपनी है जिसका नाम है एलआईसी यानी life insurance corporation of India. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है हमारा कि बजट में घोषित शहरी स्वच्छ भारत मिशन 2.0 की अवधि क्या है? तो यह है 2021 से लेकर 2026 तक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ याद रखिएगा, यहाँ शहरी पूछ रहा है, 2021 से 2026, और इसके लिए टोटल एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ अड़सठ करोड़ रुपए का कुल वित्तीय आवंटन भी किया गया है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.